अजय को झाल हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सब? विधि आप सब खैरियत से होंगे। यह कहानी हमें एक यूज़र ने भेजी है, तो आइए यह कहानी हम उन्हीं की जुबानी सुनते हैं कि यह तीस साल पुरानी बात है। एक रोज़ मेरे दोस्त जॉर्ज बुखारी ने मुझसे कहा कि शहर की ज़िंदगी से निकलकर चंद रोज़ किसी फॉरेस्ट बंगले में उतारने चाहिए ताकि हमें एहसास हो कि आज से एक सौ साल पहले लोग की सुकून की जिंदगी गुजार थे कि इसका फलसफा यह था कि शहर की मशरूम जिंदगी इंसान को खपा देती है और तन्हा छोड़ देती है और व्यवसायों के जंगल में बेचैन हो जाया करता था कि मुझे भी उसकी यह राय अच्छी लगी थी। लिहाजा हमने अपने एक फॉरेस्ट ऑफिसर दोस्त से गिरफ्तार किया तो उसने हमें यह मशवरा दिया कि तुम लोग अगर किसी बहुत जाता है वेल नोन रेस्ट हाउस की बजाय लहरी रेस्ट हाउस में चले जाओ तो काफ़ी मज़ा आएगा। तो मैं लहरी रेस्ट हाउस सुहावा के पास जीटी रोड के जंगल में वाक्य है। यह रेस्ट हाउस इस्लामाबाद से ज़्यादा दूर नहीं है, है और इसके वेस्ट में मंगला टाइम आंखें हैं। हमने डिसाइड कर लिया के पास हम इसे रेस्ट हाउस में जाएंगे। हमारे दोस्त ने वहां के स्टाफ को हमारे आने की इत्तला कर दी और उन्होंने हमारे लिए कमरे बुक करवा दिया। इत्तेफाक यह हुआ कि बुखारी को सुबह कहीं काम पड़ गया और क्या यार शाम को चलेंगे, कौन सा ज़्यादा दूर जाना है। इस प्रकार तो मैंने भी कहा कि चलो ठीक है। उस पर हमारे पास अपनी गाड़ी नहीं हुआ करती थी। हम दोनों शाम से पहले वैकेंट पर बैठे और सहावर चले गए कि बुखारी ने बताया था कि वह इसका एक दोस्त रहता है जिसके पास गाड़ी है, वह मैं लहरी रेस्ट हाउस तक छोड़ा है का यह हमारी किस्मत खराब थी कि वह दोस्त लाहौर गया हुआ था। फिर हमने सोचा कि कोई टैक्सी कर लेते हैं, लिहाजा हमने स्टैंड पर एक टैक्सी ड्राइवर से लहरी बदले जाने की बात की तो वह व्रत से हमारा भी दिखने लगा है, है अरे भाई क्या हुआ, बुखारी ने पूछा। इस वक्त लहरी बंगले में जाना है, खैर तो है। ड्राइवर ने सर से पांव तक हमें देखा था। हाँ भाई शहर है, बताओ कितना गिरा लोगे ना जीना। रात के वक्त कोई जानवर भी लहरी रोड पर नहीं निकलता, बड़ा सौंफ पांच रास्ता है। अब बात करते हुए उस्ताद अगर किराया ज्यादा लेने का इरादा है तो साफ साफ बताओ थी, डरा क्यों रहे हो? नो सर मैं नहीं जा सकता, अपनी जान नहीं गंवानी मुझे हुआ है। मैंने और बुखारी ने इसको डबल किराया देकर साथ चलने पर राजी कर लिया। जब तक हम सवा से निकलें तो शाम काफी हो चुकी थी। गर्मियों के दिन थे, सड़क पर ज्यादा ट्रैफिक भी नहीं थी। टैक्सी वाला थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता ही गाड़ी चला रहा था। जब बम लहरी के जंगल के पास पहुंचे तो वोट देकर ड्राइवर ने गाड़ी उस रास्ते पर मोड़ने है। एक गाड़ी की हेडलाइट समय दाएं बाएं जंगल और मिट्टी के पहाड़ों पर रोशनी पड़ती युद्ध काफी अजीब सा मंजर पेश कर रही थी। मैं और बुखारी तो समझ रहे थे कि रोशनी जब किसी तरह पर इस अंदाज से पड़ती है तो इसका साया सड़क पर फैल जाता है, लेकिन ड्राइवर।
इंतहाई फॉर्म सदा दिखाई दे रहा था। वहीं पर झाइयों को भूत प्रेत और न जाने क्या क्या बोल रहा था। हम दोनों इसकी हालत का काफी मजाक उड़ा रहे थे कि हमें सफर करते और एक दूसरे को छेड़ते हुए एक घंटा गुजर गया था। फिर एकदम मैंने चौंक कर बोला, मैं तुम्हारी जीटी रोड से कार पर रेस्ट हाउस का सफर दूर नहीं चंद्रिका है, हमें तो एक घंटा हो गया है, रेस्ट हाउस क्यों नहीं आ रहा। इसमें ड्राइवर की तरफ देखा तो ड्राइवर काफी घबराया हुआ लग रहा था, उसके माथे पर पसीना भी आ रहा था। भाई तुम रास्ता तो नहीं भूल गए? उसने पूछा। सर लगता तो यही है, लेकिन मैं तो काफी अरसे से इधर आ रहा हूँ और बता सुबह आता हूँ और दस मिनट में रेस्ट हाउस पहुँच जाया करता हूँ, मगर आज मत मारी गई है, रास्ता वही है, लेकिन इतना लंबा तो नहीं होना चाहिए, शायद मैं दरमियान में से कहीं दूसरी सड़क पर निकल गया हूँ। तेरा जो है हम भी इसके साथ विंडस्क्रीन और दाएं बाएं से रास्ता देखने लगे हैं कि आसमान भी अंधेरे में डूबा हुआ था, कोई सितारा चमकता दिखाई नहीं दे रहा था, जंगल में किसी रोशनी का इम्कान नहीं था। बिल्कुल तारीख की और होने की इच्छा हुई थी। पहली बार हम दोनों संजीदा झुके और ड्राइवर गाड़ी चलाता रहा। अचानक बुखारी की नज़र रोड से हटकर जंगल की तरफ पड़ी तो उसने देखा कि कोई आदमी जंगल में गाड़ी के साथ साथ चलता हुआ दिखाई दे रहा है। संगीत कि इससे पूछो रास्ता। मैंने इसके पास जाकर कार्य रुकवाए। मुझे उम्मीद थी कि यह करीबी गांव का कोई बंदा होगा जो पैदल अपने घर जा रहा है। उस बंदे ने काली चादर से अपना चेहरा ढाप रखा था है और कंधों तक इसके बाद लहराते नजर आ रहे थे। अरे भाई सुनो, बंगले को रास्ता कौन सा जाता है? मैंने गाड़ी का शीशा नीचे करके पूछा। अजीब बात यह थी कि वह मेरी आवाज़ पर रुका नहीं, ना पलट कर देखा और बता इससे बाएं हाथ से इशारा किया। उसका मतलब यह था कि आगे जो बाएं जाने का रास्ता है वह बंगले की तरफ जाता होगा। ड्राइवर ने चंद मिनट बाद पाएं जाने रास्ता देखा तो गाड़ी एकदम तेजी से उस तरफ मौली। यह सड़क काफी खराब थी, बल्कि रची और तंग विधि। इस दौरान जब मैंने पलटकर पिछले हिस्से से देखा तो मेरे पूरे बदन से जान निकल गई। मैंने बुखारी का कंधा हिलाया तो इसने भी पलट कर देखा। वह शख्स जो रास्ते में चलता हुआ मिला था हवा में चंद फुट ऊपर उदे हुआ है, है हमारी गाड़ी के पीछे पीछे आ रहा था कि वीरवार को कर दो की डर के मारे हम तीनों की हालत बहुत खराब हो रहे थे। घबराहट में ड्राइवर ने फुल स्पीड में गाड़ी दौड़ाना शुरू कर दी। खुदा करना ऐसा हुआ कि चंद मिनट में ही सामने बनने की राशियां नजर आ गई और जैसे हमने बंगले का गेट क्रॉस किया, हमने बंगले के गेट के पास खड़े मुलाजिमों से कहा कि परफॉर्मेंसेस रेस्ट हाउस का गेट बंद कर दे। मुलाजिम फौरन से बंगले का गेट बंद करके भागते हुए हमारी तरफ आए और हमारी हालत देखकर इन्हें समझने में ज्यादा देर नहीं लगी। सर आपको रात के वक्त नहीं आना चाहिए था, जन महीनों से रात को इस सड़क पर बहुत ही पुरस्कार वाकियात होने लगे हैं। लोग कहते हैं कि इस सड़क पर भूतों और चुड़ैलों ने बसेरा कर लिया है। जो भी गाड़ियां कोई भी बंदा रात में इस सड़क से गुजरता है, यह वह दूसरे उसकी मंजिल तक नहीं पहुंचने देते और रास्ते में ही मार देते हैं। यह वाकया इतने आम हो गए हैं कि आप कोई भी बंदा रात को यहाँ से नहीं गुजरता। आप खुद आकर्षक राधाक चीन से बचकर आ गए, वरना आपकी जान लेकर ही छोड़ थी। मैं आज भी किसी रेस्ट हाउस का नाम सुनता हूँ तो मेरे अंदर एक हफ्ता रही हो जाता है। बुखारी ने बहुत बड़ी मुश्किल से रेस्ट हाउस में गुजारी और अगले रोज मुझे सुबह सवेरे उठाकर कहा, चलो वापस चलते हैं, मैं फॉर्म के साथ यहाँ सुकून से नहीं रह सकता। मेरे शहर की रानी इस जंगल से शोल्डर से बेहतर है। कर दो संगीत कर दो है। I hope की कहानी आपको पसंद आई होगी। फिर मिलती हूँ आपसे एक और हॉरर स्टोरी के साथ। अंतिम दहन बाय शहर।